तो हेलो दोस्तों नमस्कार, आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज फिर से हम आप सबके लिए एक नया और मज-, बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर के आए हैं, जो कि आप लोग के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों आजकल जो भी लोग नए लोग लगा रहे हैं मशीन, उनको मशीन की बेसिक जानकारी बिल्कुल नॉलेज नहीं है मशीन के बारे में, और वो उस चीज़ को लेकर के परेशान बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। और अगर यदि आप इसी चीज़ के लिए मैकेनिक बुलाते हैं तो आपको तीन हज़ार चार हज़ार रुपये आप मशीन वाला जो आता है ठीक करने वो लेता है। तो हम सोचते हैं कि आप लोग को छोटी से छोटी जानकारी हम वीडियो में दे दें, जिससे कि आपका वो दो हज़ार चार हज़ार रुपये बच जाए। तो जैसे कि मेरे पास अभी तीन तरह का पेपर हम लेके बैठे हुए हैं, आपको दिखाते हैं, और इस चीज़ से आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। यहाँ तक कि आपका बहुत लोगों का शिकायत ये होता है कि पेपर हम लेके आते हैं उसमें हमारा एवरेज नहीं ठहरता है, एवरेज पता नहीं चलता कि कितना उसमें निकल रहा है, इतना कम क्यों निकल रहा है। तो कम निकलने का कारण क्या है वो बताते हैं। अगर यदि आप ये Setting मशीन में नहीं किए हैं तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। तो इसलिए जो हम वीडियो में बता रहे हैं, प्लीज़ आप इसको Setting कर लें और फिर आपका प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, तो माल का एवरेज भी बढ़ जाएगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे पास ये तीन तरह का पेपर है। ये देखिए, इसका ये जो मार्जिन है तो इसमें इतना है, तो ये है जो कि एक इंच है। और दूसरा जो पेपर है हमारा उसमें आपको दिखा रहे हैं हम, ये देखिए इसमें है आधा इंच, इसमें आधा इंच। और ये तीसरा जो है इसमें बिल्कुल ही ना के बराबर है। इतना तो होना ही चाहिए, नहीं इतना होगा तो प्लेट कट जाएगा, छोटा होगा, इतना होना चाहिए। तो इसकी Setting आपको कैसे करना है, इतना आएगा तो भी दिक्कत है, इतना आएगा तो भी दिक्कत है। इसको आना चाहिए पेपर जो कटिंग निकलता है वो इतना आना चाहिए, बिल्कुल ना के बराबर। इससे क्या होगा आपको फ़ायदा कि अगर यदि ये कम आता है तो आपका पीस ज़्यादा निकलेगा, और अगर यदि ये वेस्टेज ज़्यादा आता है तो आपका पीस कम निकलेगा। फिर आप कहते हैं कि एक केजी माल में इतना नहीं निकल रहा है, इतना नहीं निकल रहा है, क्योंकि सबसे बड़ा दिक्कत तो ये है कि आपका जो माल है वो तो रद्दी में निकल जा रहा है, तो प्लेट कहाँ से निकलेगा। तो आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे, आपको मशीन पे दिखाएंगे कि ये कहाँ से Setting होती है। लेकिन पहले थोड़ी सी बेसिक जानकारी हम आपको दे दें कि ये Setting बहुत ही सिंपल है और बहुत ही सरल है। जिनको पता है उनको तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन जिनको नहीं पता है वो इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि वो इस Setting को कर सके और अपना एवरेज ठीक ठाक निकाल सके माल का, क्योंकि पेपर बहुत महंगा आता है और ये कटिंग होने के बाद ये बहुत ही सस्ता जाता है, तो ये वेस्टेज हो जाता है एक तरह से। तो इसको आप बचा के चलें जिससे कि आपका पीस ज़्यादा निकले, आपका रेट भी ठीक ठाक बैठे, जिससे कि आप मार्केट में जाएँ तो आपका ज़्यादा कॉस्ट ना पड़े, क्योंकि वेस्टेज जाने पे कॉस्ट आपको महंगा पड़ जाता है। और अगर यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। और अगर यदि आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं मशीन के पास कि कैसे इस Setting को किया जाए जिससे कि ये वेस्टेज कम हो जाए।
दोस्तों आ गए हम मशीन के पास। जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे, ये जो आप देख रहे हैं ये मशीन का जो मेन हिस्सा है, इसी से पेपर जो है आगे पीछे साइज घटाना बढ़ाना किया जाता है। और ये जो चैन है तो इसका काम होता है, ये घूमता है तो इसका काम होता है पेपर को आगे की ओर खींचना, से पेपर आगे इसी से जाता है। तो ये आपको क्या करना है कि पेपर अगर यदि आप इसको नीचे की ओर लाते हैं, नीचे जितना आप लेकर के आएंगे उतना साइज घटेगा और जितना ऊपर जाएगा उतना साइज बढ़ेगा। तो आपको क्या करना है कि अपने प्लेट के हिसाब से जो भी आपका साइज हो, आपको उसको सिर्फ इसको हिसाब से आगे पीछे करना है। थोड़ा सा अगर यदि बड़ा हो रहा हो तो इसको पीछे कर देना, जिससे कि वो साइज छोटा हो जाएगा जो आपको हम वेस्टेज अभी दिखाए। और अगर आप इसको ऊपर करते हैं तो ये आपका साइज बढ़ जाएगा, फिर वेस्टेज ज़्यादा आएगा और जैसे ही ज़्यादा वेस्टेज आएगा तो आपका एवरेज कम हो जाएगा, प्लेट कम निकलेगा। तो आपकी यही एक Setting है जिससे आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है और क्वांटिटी आपका प्लेट का बढ़ सकता है। यही नहीं होने की वजह से आपका प्लेट कम निकलता है, फिर आपको शिकायत आता है कि हमारा पीस कम निकल रहे हैं, इतना में रेट बहुत दिक्कत हो रहा है, कैसे हम इसको मार्केट में sale करें। तो उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर यदि ये वीडियो आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।